जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Gaotak Exam Study platform पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, SSC MTS 14 अक्टूबर तक पूछे गए ऑल शिफ्ट के important question plus top expected question आप सभी के लिए 2 नवंबर तक लेकर के आ रहा हूं। तो फ्रेंड्स, आप सभी निरंतर इस वीडियो को देखते रहें, क्योंकि फ्रेंड्स ज़्यादातर क्वेश्चन जो है एग्जामिनर अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, तो आप सभी के लिए ऐसे ही क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे जिस लेवल का क्वेश्चन आपसे एग्जामिनर पूछ रहा है। करंट अफेयर आप सभी को पता है 2020 और 21 का पूछा जा रहा है, और फ्रेंड्स जो कि आपके स्टैटिक जीके से भी ज़्यादा क्वेश्चन बने हैं तो वो भी सभी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को देखने के बाद आप खुद कहने लगेंगे कि बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सभी देख पा रहे होंगे भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान कौन थे, ये पूछा जा सकता है एग्जाम आने वाली शिफ्ट में। तो भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान कौन थे? तो सी के नायडू थे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है फ्रेंड्स आपका, जनगणना की सूची के अंतर्गत आता है, आने वाली शिफ्ट में पूछा जा सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप उठा करके देख सकते हैं SSC MTS ने किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे हैं, आने वाली शिफ्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछ रहा है। तो जनगणना किस अनुसूची के यानी सूची के अंतर्गत आता है, संघ सूची के अंतर्गत आता है, आप सभी को पता है अनुसूची सात में सूची से संबंधित सारी प्रावधान दिए गए हैं, तो आप सभी ये सभी जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है 1950 में योजना आयोग का गठन हुआ था और नीति आयोग का गठन 2015 जनवरी 2015 से हुआ है। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो एडम स्मिथ को कहा जाता है अर्थशास्त्र का जनक, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी इरविन समझौता आपसे पूछा जा सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो 1931 में हुआ था गांधी इरविन समझौता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है एग्जामिनर, चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी? तो चोल राजाओं की जो राजधानी थी वो तंजौर थी, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा दिया जाना चाहिए? तो फ्रेंड्स ये चौदह दिन के लिए यहाँ पर मान्य है, ये आपको ध्यान रखना है। राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों के लिए लौटा देना चाहिए? चौदह दिनों के अंदर लौटा देना चाहिए। नेक्स्ट आपका फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं गुरु नानक जी की जीवनी किसने लिखी थी, ये पूछ सकता है एग्जामिनर। गुरु नानक की जो जीवनी थी वो किसके द्वारा लिखी गई थी? तो गुरु अंगद देव ने इनकी जीवनी लिखी थी, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है उसी लेवल के क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। 1556 में पानीपत की दूसरी लड़ाई आप सभी जानते हैं, 1526 में पहली लड़ाई हुई थी, 1556 में दूसरी हुई थी और पंद्रह सौ सत्रह सौ इकसठ में आप सभी की तीसरी लड़ाई हुई थी। तो पानीपत की दूसरी लड़ाई आप सभी जानते हैं तो अकबर और हेमू के बीच हुई थी, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर पूछ सकता है वर्ल्ड बैंक का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? तो वाशिंगटन डीसी में स्थित है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है राज्य अपहरण नीति किसने क्रियान्वित की थी? तो फ्रेंड्स लॉर्ड डलहौजी डलहौजी थे, उन्होंने ये राज्य अपहरण की नीति क्रियान्वित की थी। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है, हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? तो एडवर्ड टेलर, राष्ट्रीय जो एडवर्ड टेलर थे जिन्होंने हाइड्रोजन बम का आविष्कार किया था। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आय का आकलन जो है वो कौन करता है? तो फ्रेंड्स केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जो है वो आय आय का आकलन करता है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एग्जामिनर इस प्रकार के क्वेश्चन पूछता है आपसे। और आप सभी देख पा रहे होंगे पृथ्वी को एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह आप सभी जानते हैं चंद्रमा है। और पृथ्वी का सबसे छोटा ग्रह आप सभी जानते हैं बुध है, सबसे बड़ा बृहस्पति है। और सबसे ज़्यादा उपग्रह की बात करें तो शनि के हैं, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है प्रेजेंट में, लेकिन पहले बृहस्पति के थे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आप शनि के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है बिंदुसार किस वंश के शासक थे? तो बिंदुसार जो थे वो मौर्य वंश के शासक थे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, हर्ष का जो राज्य कवि था वो कौन था? हर्षवर्धन के जो राज्य कवि थे वो कौन थे? तो बाणभट्ट थे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है दक्षिण अमेरिका में जो चारागाह है उसको क्या कहा जाता है? तो पंपास कहते हैं वहाँ पर, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो घास के मैदान होते हैं उन्हें पंपास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है सूडा जल मरुमध्य के बीच किसके बीच में है? ये जावा तथा सुमात्रा के बीच में, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनर ने दो से तीन बार पूछा है इस क्वेश्चन को SSC MTS में। आर्थिक अपक्षय सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, और इन्हें ग्रांड ओल्ड मैन भी कहा जाता है, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो फ्रेंड्स भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष की बात करें व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एग्जामिनर बार बार पूछता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयबजी यहाँ पर हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है फ्रेंड्स, एग्जामिनर इस प्रकार के क्वेश्चन पूछता है कि भारत में शुद्ध सोने के जो सिक्के थे वो किस वंश के शासकों ने चलाए थे? तो शुद्ध सोने के सिक्के की बात करें एग्जामिनर तो कुषाण वंश हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है रोम जो शहर है, इस प्रकार का क्वेश्चन देगा कि रोम शहर जो है वो किस नदी के किनारे बसा है? तो टाइबर नदी के किनारे बसा है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो ये आप सभी जानते होंगे नाभिकीय संलयन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा है एग्जामिनर ने, तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिया है। तो इल्तुतमिश की ये बेटी थी, आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो फ्रेंड्स राज्यों का संघ ये वर्णित किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है मछलियों का जो लीवर होता है, लीवर के तेल में किस विटामिन की प्रचुरता सबसे अधिक होती है? तो विटामिन डी की होती है। और फ्रेंड्स एक क्वेश्चन और बताऊंगा आपको, वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन से होते हैं? तो कीड़ा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
कीड़ा, आपको कीड़ा ध्यान रखना है। तो विटामिन आपसे पूछ सकता है एग्जामिनर की वसा में घुलनशील विटामिन कौन सी नहीं है, तो कौन सी है? ये चार हैं, आप सभी देख पा रहे होंगे, K E D A, B C नहीं है, जो कि जल में घुलनशील विटामिन है, बी और सी। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्षुद्र ग्रह जो है वो किस दो ग्रहों के बीच देखे जाते हैं? तो फ्रेंड्स मंगल और बृहस्पति के बीच देखे जाते हैं ये क्षुद्र ग्रह, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है फ्रेंड्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है कब मनाया जाता है? तो 8 मार्च को मनाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनर पूछता ही पूछता है इस क्वेश्चन को। तो एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं, ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा है एग्जामिनर ने। तो प्रोटीन जो है वो होते हैं, एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन होते हैं, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स आज का लास्ट का क्वेश्चन है आप सभी के लिए, और वीडियो काफ़ी दो तीन दिन से नहीं आ पा रही है, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। तो आप सभी देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा की बात कर रहे हैं यहाँ पर, सर सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्रा यदि आपसे एग्जामिनर पूछता है तो आपको यहाँ पर देख पाता हूँ कितने स्टूडेंट्स अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं, इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाते हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ इस क्वेश्चन का आपको आंसर देना है कि सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई थी, ये आपको यहाँ पर आंसर देना है इसका। और उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इसका पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद, वंदे मातरम।